अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज के इस वीडियो में आपको ओवरसीज सेंट्रल सेक्टर बी के बारे से एक्सप्लेन करूंगा as the first week of July 2023। अब इसमें आपको जितनी चीज़ें एक्सप्लेन होंगी वो एक्चुअल साइट की फुटेज के साथ, मैं प्लस आपको गूगल अर्थ लोकेशन से भी एक्सप्लेन कर दूंगा कि ओवरऑल सेक्टर बी में इस वक्त डेवलपमेंट की स्टेटस क्या है। याद रहे कि सेक्टर बी जो है वहाँ पे जो सबसे ज़्यादा जो बड़े साइज़ के प्लॉट्स ओवरसीज सेंट्रल में लॉन्च किए गए थे, एक कनाल और दो कनाल के प्लॉट्स वो लोकेटेड हैं। और सेक्टर बी में जो डेवलपमेंट का स्टेटस है पूरे का पूरा ब्लॉक जो है उसको ब्राउन किया जा चुका है। ब्राउन से मुराद ये कि वहाँ पे एटलीस्ट आपको कटिंग वाला काम सारा नज़र आता है। याद रहे कि इस सेक्टर में फिलिंग वाला काम बहुत कम है, इसमें कटिंग वाला काम ज़्यादा है। तो इस वक्त सेक्टर में जो हो रहा है वो बाद में जब मैं गूगल अर्थ पे जाऊँगा तो आपको वो एक एलिवेशन उसकी समझ आ जाएगी कि इस ब्लॉक की ओवरऑल एलिवेशन किस तरह से है। राइट now जो इस वक्त जो फुटेज है वो आप देख रही हैं वाटर बॉडी के साथ आगे जाते हैं स्ट्रीट नंबर वन जहाँ पे दो कनाल के प्लॉट हैं, plot number one to plot number thirteen. उसके अलावा प्लॉट नंबर इसी स्ट्रीट पे आगे स्ट्रीट नाइन आती है जहाँ पे दो कनाल के प्लॉट हैं, plot number eight to plot number nine, और लेन फोर आती है जिसपे प्लॉट नंबर एक one to plot number three आता है, ये वाटर बॉडी के साथ साथ। इसके साथ इसके लेफ्ट साइड पे, इस वाटर बॉडी के बिल्कुल लेफ्ट साइड पे रिंग रोड और कमर्शियल प्लॉट्स आते हैं। कमर्शियल प्लॉट्स और रिंग रोड जो हैं वो आठ मरला कमर्शियल है रिंग रोड की फेसिंग, और जो बैक साइड पे प्लॉट हैं वो हैं चार मरला कमर्शियल रोड वन और रोड थ्री पे। अब रोड थ्री और रोड वन की जो विड्थ है वो ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। रोड वन जो है वो फोर्टी फीट का है और रोड टू जो है कमर्शियल का जो एक सौ अस्सी फुट रोड फेसिंग है वो वन एटी फीट वाइड है। रोड जो कमर्शियल की बैक साइड पे आता है फोर्टी फीट का रोड है, प्लस उसके साथ अठारह फीट की पार्किंग है, तो आपको तकरीबन वहाँ पे फिफ्टी सिक्स फीट का रोड मिल जाता है। कनाल के प्लॉट जितने भी हैं यहाँ पे तमाम के तमाम प्लॉट के सामने स्ट्रीट जो फोर्टी फीट की है, और दो कनाल के जो प्लॉट्स हैं स्ट्रीट नंबर नाइन पे और स्ट्रीट नंबर वन पे जो प्लॉट्स आते हैं वो भी फोर्टी फीट पे हैं। बाकी कुछ प्लॉट्स ऐसे हैं जो आगे जाके सिक्सटी फीट या मेन रोड पे आते हैं, इसका नाम है रोड का विड्थ है वन सिक्सटी फीट। राइट now ये इस वाटर बॉडी के लेफ्ट साइड पे सारे का सारा ओवरसीज सेंट्रल सेक्टर बी है। अब इस सेक्टर बी की इस इस जो पहाड़ी आपको नज़र आ रही है इसके राइट साइड पे सारी जो प्रॉपर्टीज़ आती हैं या रोड आता है उसका नाम रिंग रोड है। जो रिंग रोड की मैं सेपरेट से वीडियो बना दूंगा। ओवरऑल रिंग रोड मैंने लास्ट वीडियो सेक्टर ए की पोस्ट की थी, उसमें मैंने कुछ पार्ट ऐड भी किया था, मैं इसमें भी कुछ पार्ट ऐड कर दूंगा रिंग रोड का कि रिंग रोड की जो डेवलपमेंट है वो किस स्पेस पे जा रही है। अब रिंग रोड के साथ आगे जहाँ पे एक ब्रिज बनना है इस वाटर बॉडी के ऊपर, उस ब्रिज पे भी काम हो रहा है, तो बहुत ही जल्दी आने वाले दिनों में आपको रिंग रोड की मुकम्मल कंप्लीशन भी नज़र आएगी। अब हम सेक्टर बी की बात करते हैं, टोटल इसमें प्लॉट की बात करें, टोटल इसमें सिर्फ और सिर्फ जो कनाल दो कनाल के प्लॉट्स हैं और अप्रॉक्सीमेट जाके 124 प्लॉट्स बनते हैं इस ब्लॉक में जो सिर्फ कनाल दो कनाल के हैं। लीनियर पार्क जो सेंटर में रोड है, जिधर पीछे आपको एक मशीनरी और एक डिग नज़र आ रहा है, ये बेसिकली वाटर बॉडी इसके ऊपर ब्रिज बन रहा है। और यही लीनियर पार्क जो आगे आजकल की डेट में अगर आप विजिट करते हैं capital smart city overseas sector B, तो आपको इसी रोड से जाना पड़ता है। ना भी रिंग रोड कंप्लीट है, ना चार सौ फुट रोड का इसको कनेक्टिविटी आती है, तो आपको जो सेंटर से रोड है जिसे लीनियर पार्क रोड कहते हैं, जैसे आज विजिट करना चाहते हैं सेक्टर ए या सेक्टर बी, वो इस रोड से कर सकते हैं। सितंबर 2023 में सोसाइटी की तरफ से जो possession है वो इसका एक्सपेक्टेड है। अभी सोसाइटी ने ऑफिशियली ये नहीं बताया कि सबसे पहले possession किन ब्लॉक्स का ऑफर किया जाएगा। मेरे ख्याल से जो सबसे पहले possession ऑफर किया जाएगा जिन ब्लॉक्स का, उनमें ब्लॉक एंड से स्टार्ट होंगे। अभी स्क्रीन पे जो फुटेज है सारी रिंग रोड वाली प्रीमिसेस की फुटेज है। रिंग रोड आगे ए ब्लॉक वाली साइड पे मशीन नजर आ रही है, फिर एक ब्रिज बनना है और ब्रिज से आगे दोबारा इस 180 फुट रोड ने कंटिन्यू करना है सेक्टर डी के साथ। अब इसी सेक्टर डी और सेक्टर बी के साथ और सेक्टर डी के साथ देखा जाए जो शुरू में पीछे से आते हैं सेक्टर एच जे के एल एम, उस साइड की जो लैंड है वो फुली लेवल हो चुकी है, फुली बैलेंस हो चुकी है। वहाँ पे 3.5 मरला के प्लॉट्स हैं, कुछ वहाँ पे प्लॉट जो हैं कनाल के हैं और कुछ बाकी दूसरी कटिंग के प्लॉट हैं। 5 मरला, 3.5 मरला कनाल के प्लॉट्स भी हैं, 10 मरला भी हैं, कुछ 7 मरला भी कुछ प्लॉट्स हैं। उस साइड पे सारा काम हो चुका है। इस साइड पे देखें सेक्टर ए की स्ट्रीट्स का मॉडल ड्रॉ हो चुका है, या स्ट्रीट की जो अलाइनमेंट्स होती हैं वो हो चुकी हैं। सेंटर में जो रिंग रोड आता है वो आपके सामने, सेंटर में जो लीनियर पार्क रोड है, लीनियर पार्क रोड जो है उसकी प्रॉपर एक साइड से कारपेटिंग हो चुकी है, दूसरी साइड से कारपेटिंग हो रही है। और सेंटर में लीनियर पार्क रोड में सेक्टर ए और सेक्टर बी और सी की डिवाइडर जो है उस ब्रिज पे जो काम है अभी हो रहा है। और रिंग रोड पे आगे इस तरह का जाकर राइट साइड पे एक दूसरा ब्रिज बनता है। फिलहाल मैं गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से आपको एक्सप्लेन करता हूँ, बाकी मैं वीडियो में आगे जाके मजीद डिटेल ऐड कर दूंगा। इस वक्त हम स्क्रीन पर capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं। और मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली इस सेक्टर के हवाले से, सेक्टर बी के हवाले से। सेक्टर बी की अच्छी बात यह है कि बिल्कुल मोटरवे से बिल्कुल एडजस्टेंट है, यानी आप यहाँ से इस सेक्टर में अगर खड़े हो तो आप मोटरवे को डायरेक्टली उसका जो ट्रैफिक है उसको विटनेस कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये वाटर बॉडी के साथ है लोकेटेड। ये वाटर बॉडी जो है मोटरवे के साथ साथ यहाँ पे एक मोटरवे ब्रिज बना हुआ है, यहाँ पे एक रिंग रोड का ये ब्रिज बन रहा है और इसके साथ साथ लीनियर पार्क का ब्रिज जो है वो सोसाइटी की तरफ से बनाया जा रहा है। मैं आगे जाके इंशाअल्लाह ताला उसकी तमाम डिटेल्स होंगी। ये ब्रिज आपकी फुटेज कुछ आपको गूगल अर्थ से किसी हद तक अंडरस्टैंड हो रही होगी कि ब्रिज की कहाँ पे स्टैंडिंग है। इसके साथ साथ ये जो ब्रिज है, ये दो ब्रिजेस कंप्लीट होंगे तो सेक्टर ए तक प्रॉपर जो कम्यूट है वो कारपेटेड हो जाएगा। फॉर the time being जो है यहाँ पे एक राउंड अबाउट बना हुआ है। अब इस राउंड अबाउट के साथ जो है इस वक्त हमें ट्रैफिक को सर्कुलेट करके आना पड़ता है। डायरेक्टली भी गूगल अर्थ पे इमेजेस अपडेट नहीं है। बहरहाल आपने वीडियोस में मैं ट्राई करूँगा कि आगे जाके ना स्पेसिफिकली रिंग रोड की एक वीडियो बना दूँ ताकि मेंबर को क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके। राइट now ये वाला पार्ट भी लिटिगेटेड शो हो रहा है, लेकिन एक्चुअली इस पार्ट पे सारा ब्राउन हो चुका है। यहाँ पे प्रॉपर डेवलपमेंट हो रही है। इस एरिया में कोई एक प्लॉट भी ऐसा नहीं है जो लिटिगेटेड हो, तो ये I think सारा लैंड जो है मुकम्मल क्लियर्ड है। ये तो होगी सेक्टर बी की ओवरऑल लोकेशन की बात। चार साइड्स की बात करें तो ऊपर नॉर्थ साइड पे सेक्टर डी है, ईस्ट साइड पे सेक्टर ई है और लीनियर पार्क है, और इसके वेस्ट साइड पे जो है वो आपका मेन रिंग रोड है। उसके दरमियान फिर आगे न्यू टेक यूनिवर्सिटी की प्रीमिसेस, स्टूडेंट हॉस्टल्स और उसके साथ बाकी फिर आगे मोटरवे आती है। ये तो होगी ओवरऑल इस सेक्टर की बात। अब देखते हैं जी इसकी ओवरऑल एलिवेशन। अगर ये आप सेक्टर देखें, ये सेक्टर बी है, और सेक्टर बी की एलिवेशन अगर आप यहाँ से देखते हैं, मैं इसे सेंट्रल का मैप ऑन कर देता हूँ, यहाँ से देखते हैं ये सेक्टर बी है स्पेसिफिकली, और ये capital smart city में ओवरऑल जैसे मैंने बात की, ये ईस्ट और ये सेंट्रल, ये वैली की तरह इसकी लुक बनती है। बिल्कुल वैली की तरह से मुराद है कि यहाँ पे दो साइड पे पहाड़ हैं और सेंटर में पूरी सोसाइटी लोकेटेड है, और इस पहाड़ों के ऑपोजिट साइड पे भी ये बैक साइड पे जो रोड जा रहा है, इस रोड का नाम है सी पैक रोड, इस तरह भी सोसाइटी प्रिक्योर कर रही है। तो इन फ्यूचर सोसाइटी जो होगी वो बेसिकली एक एक सोसाइटी होगी जिसके सेंटर से मोटरवे गुजरी होगी, यानी कि ये साइड पे, इस साइड पे फ्रंट एक बनेगा गली जगीर रोड पे, इस साइड पे इंटरचेंज ऑलरेडी बन चुका है, इस साइड पे डेवलपमेंट ऑलरेडी हो रही है। तो ये जो एम टू मोटरवे है, ये वाला जो पार्ट है ट्वेंटी थ्री किलोमीटर का फ्रंट, ये सोसाइटी के प्रीमिसेस के अंदर से गुजर के जाएगा, यानी कि दोनों साइड पे सोसाइटी होगी और सेंटर से मोटरवे का लूप होगा, और इस साइड पे सोसाइटी का अपना इंटरचेंज ऑलरेडी इस वक्त जो है ऑन ग्राउंड जो ऑपरेशनल भी है। अगर आप विजिट करते हैं सोसाइटी तो आज की डेट में आप इस इंटरचेंज से उतर के ही साइट पे एक्सेस लेते हैं, तो ये इंटरचेंज की प्रीमिसेस बनती हैं राइट now. अब आते हैं सेक्टर बी और इंटरचेंज की डिस्टेंस पे कि सेक्टर बी का इंटरचेंज से डिस्टेंस कितना बनता है। अगर सेक्टर बी का इंटरचेंज से डिस्टेंस देखें तो अब दो रूट हैं जो सेक्टर बी तक जाते हैं। नंबर वन रूट जो बनता है वो बनता है फोर हंड्रेड फीट रोड, और फोर हंड्रेड फीट रोड से एक्सेस पॉइंट लगाऊँ तो आपका जो रोड रास्ता बनता है सेक्टर बी तक एक्सेस लेने का, वो कुछ टोटल डिस्टेंस 4.40 किलोमीटर का बनता है, जो कि बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, मार्जिनल डिस्टेंस है, बट नॉर्मल सा डिस्टेंस बनता है, इतना कोई बड़ी एक्टिविटी नहीं बनती। ये एक्सेस पॉइंट बनता है अगर आप 400 फीट रोड से होते हुए ओवरसीज सेंट्रल सेक्टर बी में एक्सेस लेते हैं तो। अगर आप एक्सेस लेते हैं रिंग रोड के थ्रू, तो रिंग रोड के थ्रू जो डिस्टेंस बनता है मैं वो भी मेजर कर देता हूँ। ये रिंग रोड का है और सेक्टर बी के स्टार्टिंग पॉइंट तक तकरीबन 3.04 किलोमीटर का डिस्टेंस है। याद रहे सेक्टर बी का डिस्टेंस और सेक्टर ए का डिस्टेंस जो है, अब मैं इसी आता हूँ, ये 3.04 मैंने किलोमीटर मेजर किया ना, ये आप देख लें, और मैं ये सेंट्रल का ये सेंट्रल का डिस्टेंस है 3.04, आप इसको राउंड ऑफ करें 3 किलोमीटर काउंट करें, ये सेक्टर बी की मैं बात कर रहा हूँ। आप इसी से ओवरसीज़ ईस्ट के सेक्टर ए में जब जाते हैं, फॉर एग्जांपल ये के है, जहाँ पे 10 मरला का प्लॉट है वो सेक्टर के है, सेक्टर के का डिस्टेंस 2.52 किलोमीटर है और सेक्टर बी जो है उसका डिस्टेंस बनता है तकरीबन 2.98। तो दोनों का ब्लॉक का डिस्टेंस सेंट्रल का इंटरचेंज से बिल्कुल इक्वल डिस्टेंस पे आते हैं। तो इसमें अगर आप 400 फीट रोड से आते हैं तो दूर पड़ता है, वो तकरीबन 4 किलोमीटर है, लेकिन इस तरफ से आपका डिस्टेंस जो है तकरीबन इक्वल बनता है। तो ये एक पॉजिटिव बात है, अगर आप सेंट्रल में लेते हैं या ईस्ट में लेते हैं, दोनों साइड से आपको इक्वल बेनिफिट मिलता है। I would go for block east block, क्योंकि ईस्ट ब्लॉक में इस वक्त जो डेवलपमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है और वहाँ पर ऑलमोस्ट तकरीबन 900 के आसपास घर हैं जो बन चुके हैं।
अब देखें यहाँ पे विलास बने हुए हैं, यहाँ पे विलास बने हुए हैं। ये लामायर पे काफ़ी ज़्यादा काम हुआ है। सी ब्लॉक में तकरीबन ढाई सौ घर बने हुए हैं दस मरला के। ये एक दस कनाल की बिल्डिंग है, ये बी ब्लॉक है, ये दो कनाल के विलास हैं, ये ग्रैंड जामिया मॉस्क है जो सेक्टर सी की है, ये हॉस्पिटल है, ये दो सौ अस्सी कनाल का पार्क है, ये लीनियर पार्क है, ये दूसरा पार्क है और ये गोल्फ कोर्स के, गोल्फ कोर्स बेसिकली जीरो पॉइंट है जो डिवाइड करता है ये सारा सारी प्रीमिसेस। ये मैं जो मार्क कर रहा हूँ प्रीमिसेस, ये सारी गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस हैं। अब गोल्फ कोर्स सेंटर में है, उस तरफ ईस्ट है और इस तरफ आपका ओवरसीज़ सेंट्रल आता है। अब आते हैं दोबारा ओवरसीज़ सेंट्रल के मास्टर प्लान पे और देखते हैं कि सेंटर में किन कटिंग के प्लॉट हैं, उन कटिंग में ओवरऑल चीज़ें कहाँ पे स्टैंड करती हैं। अब आ जाएँ सेक्टर बी पे, तो सेक्टर बी में सिर्फ वन कनाल और टू कनाल के प्लॉट्स हैं, जैसे मैंने वीडियो में पहले भी एक्सप्लेन किया। यहाँ पे वन कनाल के जो प्लॉट्स हैं, पहले बात करते हैं स्ट्रीट नंबर वन पे जो फोर्टी फीट वाइड है। यहाँ पे plot number one two three four five six seven eight nine ten, ten plot street one पे हैं और सिक्स प्लॉट्स जो हैं, सेवन प्लॉट्स सेवन प्लॉट जो हैं वो स्ट्रीट नंबर नाइन पे हैं, दो दो कनाल के। ये सारे वाटर बॉडी फेसिंग प्लॉट्स हैं और ये तीन प्लॉट यहाँ पे दो कनाल के जो पार्क फेस भी है और वाटर बॉडी भी है, दोनों साइड से ओपन प्लॉट हैं। ये प्लॉट बड़े अच्छे बनते हैं। फिर बाकी स्ट्रीट पे जाते हैं, स्ट्रीट टू पे और street three, street four, street five, तो वहाँ पे जो प्लॉट बनते हैं वो सारे जाके प्लॉट बनते हैं एक कनाल के, और एक कनाल के जितने प्लॉट्स हैं यहाँ पे वो भी आप देख सकते हैं। ये आपकी स्ट्रीट से सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है, यहाँ पे सारे कनाल के प्लॉट्स हैं। और अगर चार साइड्स की मैंने पहले बता दिया स्टार्ट में सेक्टर किस तरह के बनते हैं, और इसकी दो साइड पे ग्रीन बॉडी है, फिर रिंग रोड है और इस साइड पर आगे एम टू मोटरवे आती है। तो सेक्टर बी की लोकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा आउट क्लास भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है। एलिवेशन वाइज अगर बात करें सेक्टर बी की, एलिवेशन में आपको काफ़ी हद तक आइडिया हो जाएगा कटिंग वाला पार्ट कौन सा है और फिलिंग वाला पार्ट कौन सा है। अच्छा, ये सेक्टर बी की ओवरऑल एलिवेशन देख लें। सेक्टर बी में दो कनाल वाली साइड है सारी, ये ऊपर वाली साइड पे आती है। ये जो ये स्ट्रीट्स हैं जो रिंग रोड के साथ एडजेसेंट स्ट्रीट है काफ़ी एलिवेटेड है। फिर इस साइड से स्लोप नीचे की तरफ आता है, स्लोप नीचे आता है। जो रिंग रोड वाला पार्ट है, जो लीनियर पार्क वाला रोड है, वहाँ पे आके एक डाउन स्ट्रीम बनती है, यानी कि आपको थोड़ी सी डिप्रेशनल साइड नज़र आती है इस वाटर बॉडी के साथ साथ। तो ओवरऑल एलिवेशन ठीक है, not very good, not very bad, but average elevation है। बट मैं कनाल दो कनाल में जाऊँ तो डायरेक्ट बात है सेंट्रल के बजाय मैं ईस्ट को प्रेफर करूँगा, जहाँ पे एक सौ पचास एक सौ साठ प्लॉट टोटल हैं, जिनमें से तकरीबन पचास साठ घर बन चुके हैं। तो डेफिनेटली वो चीज़ जो है वो फ्यूचर में investment plus living point of से ज़्यादा एडवांटेजेस है। अगर आपको यहाँ से मोटरवे नज़र आती है, डजेंट मीन कि आप यहाँ से मोटरवे पे चढ़ सकते हैं। मोटरवे पे जाने के लिए आपको यही पॉइंट इस्तेमाल करना पड़ता है। उसका डिस्टेंस यहाँ से भी इतना ही है और इसका डिस्टेंस यहाँ से भी इतना ही है। ये सिर्फ फ़र्क पड़ेगा कि जब फ्यूचर में यहाँ पे हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट और न्यू टेक यूनिवर्सिटी बनेगी तो यहाँ पे मज़ीद बहुत ज़्यादा कंजेशन हो जाएगी आबादी की, ट्रैफिक की, यहाँ पे लॉन्ग रन में जाके ये मसले दरपेश होंगे। Well viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।